प्रिय विद्यार्थी, गुड मॉर्निंग। मैं Deshraj Yadav, सह आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय महाविद्यालय कोटपुतली। आज के इस वीडियो लेक्चर में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक विचारों के बारे में चर्चा करेंगे। परीक्षाओं में अक्सर जो प्रश्न पूछा जाता है, वो ये पूछा जाता है कि गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक एवं आर्थिक विचारों का मूल्यांकन कीजिए। तो हमें गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक विचार भी पढ़ने हैं और आर्थिक विचारों के बारे में भी जानकारी प्राप्त करनी है। हम सबसे पहले गोखले के राजनीतिक विचारों हैं। गोपाल कृष्ण गोखले भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन उदारवादी युग के प्रमुख नेता माने जाते हैं। गोखले ने राष्ट्र सेवा के लिए राजनीति में प्रवेश किया तथा अपने प्रयत्नों से भारत में उस समय राष्ट्रीय चेतना एवं जागृति को उत्पन्न किया, जिसके आधार पर उनके बाद के उग्रवादी नेताओं तथा गांधी जी ने भारत को स्वतंत्र अस्तित्व प्रदान किया। गोखले के राजनीतिक विचार हमें उनके विभिन्न भाषणों, विभिन्न आयोगों के समक्ष दी गई साक्ष्यों या गवाहों तथा उनके द्वारा तैयार की गई भविष्य में भारत की संवैधानिक एवं प्रशासनिक सुधारों की योजना से मिलते हैं। गोखले के प्रमुख राजनीतिक विचारों का उल्लेख निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर हम कर सकते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो गोखले थे वो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के प्रमुख उदारवादी नेता थे। उन्होंने राजनीति में प्रवेश राष्ट्र सेवा के लिए किया था और उनके कार्यों से, उनके प्रयत्नों से, उनके विचारों से भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में वो चेतना और जागृति उत्पन्न हुई, जिसके बल पर बाद में गांधी जी ने राष्ट्रीय आंदोलन को जन आंदोलन में बदलने का काम किया और भारत में संवैधानिक और प्रशासनिक सुधारों की एक योजना उन्होंने प्रस्तुत की थी, जिसका प्रभाव हमें स्वतंत्र भारत के इतिहास में भी देखने को मिलता है। हम सबसे पहले उनके जो उदारवादी विचार हैं वो समझते हैं। ब्रिटिश उदारवाद में आस्था। गोखले की पाश्चात्य उदारवादी मूल्यों में गहरी आस्था थी। अब यहाँ उदारवादी मूल्यों से अभिप्राय उन मूल्यों से है जो स्वतंत्रता, समानता एवं विधि के शासन को महत्व देते हैं। तो इस तरह से गोखले की इन मूल्यों में, यानी स्वतंत्रता में, समानता में, विधि के शासन में उनकी पूर्ण आस्था थी और इन मूल्यों को भारत में लागू करना चाहते थे। गोखले ने भारत की जनता में इन उदारवादी मूल्यों के प्रति आस्था उत्पन्न करना चाहते थे ताकि वे बाद में आत्मनिर्णय के अधिकार का वास्तविक उपयोग कर सके।
तो जो ब्रिटिश उदारवादी मूल्य थे, स्वतंत्रता, समानता, न्याय, कानून, इनमें गोखले पूर्ण आस्था रखते थे और वो चाहते थे कि भारतीय जनता में भी ये मूल्य उत्पन्न हो। और जब भारतीय जनता में ये मूल्य उत्पन्न होंगे तो अंततः भारत में भी आत्मनिर्णय के अधिकार यानी स्वतंत्रता की मांग को मान लिया जाएगा। तो उनके दो उदारवादी मूल्य थे, उनमें भी कहीं ना कहीं आत्मनिर्णय के अधिकार को मूल में रखा गया था। आत्मनिर्णय के अधिकार को वो प्राप्त करना चाहते थे, लागू करना चाहते थे। जहाँ तक ब्रिटिश शासन के प्रति दृष्टिकोण है तो हम देखते हैं कि ब्रिटिश शासन के प्रति दृष्टिकोण को लेकर उदारवादी और उग्रवादियों में काफ़ी अंतर पाया जाता है। चूँकि गोखले उदारवादी नेता थे और उदारवादी नेता होने के नाते वो भारत में ब्रिटिश शासन को ईश्वरीय वरदान मानते थे। उनका मत था कि ब्रिटिश शासन के कारण ही भारत को लोकतांत्रिक परंपराओं और संवैधानिक संस्थाओं के कार्यकरण का अनुभव प्राप्त हुआ है। उनका विश्वास था कि ब्रिटिश शासन के कारण ही भारत में सामाजिक, राजनीतिक एवं आर्थिक क्षेत्रों में आधुनिकीकरण संभव हुआ है। उनका विश्वास था कि भारत की उन्नति के लिए ब्रिटेन अपने मानवीय एवं नैतिक दायित्वों को निभाने की दिशा में सतत प्रयत्नशील है और भारत के शासन को एक ट्रस्ट के रूप में चला रहा है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो गोखले थे वो ब्रिटिश शासन को भारत के लिए ईश्वरीय वरदान मानते थे। यानी जितने भी उदारवादी नेता हैं, चाहे वो गोखले हो, फिरोज शाह मेहता हो, दादा भाई नौरोजी हो, सभी ब्रिटिश शासन को भारत के हित में मानते थे। और इसके पीछे उनका कारण ये था कि वो ये मानकर चलते थे कि भारत का जो ब्रिटेन के साथ संपर्क हुआ है, यानी भारत में जो ब्रिटिश शासन है, उससे उसकी वजह से भारत में सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक क्षेत्रों में जो आधुनिकीकरण की प्रक्रिया है वो प्रारंभ हुई है और इसका लाभ है वो भारतीयों को प्राप्त हुआ है। गोखले उदारवादी लोकतांत्रिक परंपराओं और संस्थाओं को भारत में विकसित करना चाहते थे। भारतीय जनता की लोकतांत्रिक प्रतिष्ठा के लिए क्रमिक सुधारों एवं संवैधानिक साधनों पर बल देते थे। तो गोखले की मान्यता थी कि जो उदारवादी मूल्यों में सबसे महत्वपूर्ण है लोकतांत्रिक परंपराएँ, उन लोकतांत्रिक परंपराओं को भारत में भी स्थापित करना चाहते थे और इसके लिए उन्होंने संवैधानिक सुधारों की माध्यम को अपनाया। गोखले ब्रिटिश लोगों की न्यायप्रियता एवं सदा सदाशयता में पूर्ण विश्वास रखते थे। उनका मानना था, यदि भारतीय जनता संगठित एवं जागरूक होकर संवैधानिक साधनों के माध्यम से ब्रिटिश शासन पर दबाव बनाएगी तो भारत की राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक समस्याओं की ओर निश्चित रूप से ब्रिटिश सरकार के द्वारा ध्यान दिया जाएगा और इन्हें दूर किया जाएगा। तो इसलिए वो भारत में राजनीतिक और प्रशासनिक तथा आर्थिक सुधारों को लागू करना चाहते थे। तो इस तरह से गोखले मानते थे कि अंग्रेज़ एक न्यायप्रिय और उदार जाति है और यदि उनको ये विश्वास हो जाए कि भारतीय जनता संगठित होकर जागरूक हो गई है और संवैधानिक साधनों को अपनाया जाए तो निश्चित रूप से ब्रिटिश सरकार के द्वारा भारत के हित में बहुत सारे कार्य किए जा सकते हैं। सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक समस्याओं का समाधान किया जा सकता है। तो इस तरह से जो ये उदारवादी जो विचारधारा थी उसके अनुरूप ही गोखले ने ब्रिटिश शासन के बारे में अपने विचार प्रकट किए हैं। यद्यपि इन विचारों को लेकर उग्र राष्ट्रवादियों ने उनकी तीव्र आलोचना की है उदारवादियों को और इनके संवैधानिक साधनों को भिक्षावृत्ति की संज्ञा दी है, लेकिन यदि हम तत्कालीन समय को देखें तो उनके विचार हमें प्रासंगिक एवं उपयोगी लगेंगे, क्योंकि उस समय भारतीय राष्ट्रीय जनता में, भारतीय जनता में राष्ट्रीयता को लेकर जन चेतना नहीं थी और ऐसी स्थिति में यदि सीधे ही भारतीय जनता के द्वारा आज़ादी या स्वतंत्रता की मांग की जाती तो जो नव स्थापित राष्ट्रीय कांग्रेस थी वो अंग्रेज़ों के द्वारा उसी समय कुचल दी जाती और इस तरह से भारत को आज़ादी प्राप्त न होती। इसके अतिरिक्त ब्रिटिश शासन के अंतर्गत स्वशासन की कामना, अंग्रेज़ों की न्यायप्रियता में उनका विश्वास था, ब्रिटिश शासन को भारत में के हित में मानते थे। अपनी इन्हीं मान्यताओं के आधार पर उन्होंने ब्रिटिश शासन के अंतर्गत ही स्वशासन की कामना की है और स्वशासन का अपना लक्ष्य घोषित करते हुए गोखले ने कहा है कि ब्रिटिश शासन का नैतिक प्रयोजन को उन्होंने लिखा है, स्पष्ट करते हुए लिखा है कि ब्रिटिश शासन का उद्देश्य इंग्लैंड का लाभ नहीं अपितु भारत का नैतिक एवं भौतिक कल्याण था। अंग्रेज भारत में एक शासक जाति नहीं बनना चाहते थे, वे भारतीय जनता की इस प्रकार सहायता करना चाहते थे कि वे दृढ़ता से समानता की स्थिति की ओर बढ़ सके और कालांतर में पाश्चात्य मूल्यों के अनुरूप अपना शासन चलाने में सक्षम हो सके। स्वशासन से गोखले का आज से भारत की पूर्ण प्रभुसत्ता संपन्न स्वतंत्रता से कदापि नहीं था। उनके स्वशासन का अर्थ था औपनिवेशिक स्वराज्य प्राप्त करना, अर्थात वो ब्रिटिश शासन की छत्र छाया में ही भारत में स्वशासन की कामना चाहते थे। उनका मानना था रहे, लेकिन आंतरिक क्षेत्र में जो निर्णय करने का अधिकार है, शासन चलाने का अधिकार है, वो भारतीयों को प्राप्त होना चाहिए।
इसके अतिरिक्त उन्होंने क्रमिक सुधारों में विश्वास प्रकट किया। गोखले भारत स्थित ब्रिटिश शासन में आमूलचूल परिवर्तन नहीं चाहते थे। वे आदर्शोन्मुख यथार्थवादी नेता थे, इसलिए उनका मानना था कि भारत के स्वराज की कामना की पूर्ति तत्कालीन उद्घोषणाओं के द्वारा नहीं हो सकती है, अपितु क्रमिक सुधारों के द्वारा ही स्वराज की दिशा में आगे बढ़ाया, बढ़ा जा सकता है। संवैधानिक साधनों में वैधानिक आंदोलन में विश्वास। गोखले ने अपने राजनीतिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए केवल संवैधानिक साधनों और वैधानिक आंदोलन में विश्वास किया है। उनके इन साधनों को उनके विरोधियों ने राजनीतिक भिक्षावृत्ति की संज्ञा देकर इनकी आलोचना की है, परंतु आलोचना की शैली के पीछे नैतिक एवं व्यवहारिक कारण थे। आंदोलन की इस शैली के नैतिक पक्ष को स्पष्ट करते हुए डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया ने कहा है, वे विरोधी को हराने में नहीं, अपितु उसे जीतने में विश्वास रखते थे। वे अंग्रेजों की न्यायप्रियता एवं सदाशयता में पूर्ण विश्वास रखते थे। संवैधानिक साधनों के प्रति गोखले की आस्था का व्यवहारिक पक्ष ये था कि वे समझते थे कि हिंसक साधनों को अपनाने से केवल घृणा और प्रतिहिंसा तथा प्रतिरोध की भावना पैदा होगी और भारतीय जनता उस समय इतनी सक्षम नहीं थी कि वो विशाल ब्रिटिश साम्राज्य की शक्ति का सामना कर सके। इसलिए उन्होंने संवैधानिक साधनों की पद्धति को अपनाया, यानी वे परिवर्तन के लिए हिंसा या क्रांति के पक्ष में नहीं थे, बल्कि संवैधानिक साधनों के पक्ष में थे और इन उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए उन्होंने समय समय पर याचना प्रस्तुत करना, स्मरण दिलाना, शिष्टमंडल भेजना, धरना प्रदर्शन करना, ये इस तरह के जो उनके द्वारा अपनाए गए संवैधानिक साधन थे, जिनमें हिंसा और क्रांति के लिए कोई स्थान नहीं था। स्वदेशी का समर्थन बहिष्कार का विरोध। गोखले रचनात्मक राजनीति के पक्षधर थे, इसलिए उन्होंने स्वदेशी का समर्थन किया, परंतु बहिष्कार जैसे अतिवादी साधनों का उन्होंने घोर विरोध किया। वे स्वदेशी भावनाओं को नैतिक, राष्ट्रीय और मनोवैज्ञानिक दृष्टि से उपयोगी मानते थे। उनकी मान्यता थी कि सच्चा स्वदेशी आंदोलन देशभक्ति का प्रतीक है। स्वदेशी में अंतर्व्याप्त मातृभूमि के प्रति निष्ठा का भाव एक ऐसा गंभीर और उत्कृष्ट है कि उसका विचार व्यक्ति को आह्लादित कर देता है। इससे पहले चिंतन को देशभक्ति की ओर मोड़ देता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि उन्होंने स्वदेशी का तो समर्थन किया, वो चाहते थे कि स्वदेशी को अपनाया जाए क्योंकि इससे देशभक्ति बढ़ती है, मातृभूमि के प्रति समर्पण और निष्ठा की भावना पैदा होती है, परंतु वो बहिष्कार के विरोधी थे। वो नहीं चाहते थे कि स्वदेशी को तो अपनाया जाए और बहिष्कार किया जाए। गोखले स्वदेशी के आर्थिक पक्ष से अत्यधिक प्रभावित थे। उनका मत था कि स्वदेशी भारत के आर्थिक एवं आर्थिक हित एवं स्वावलंबन का मार्ग प्रस्तुत होगा। परंतु साथ ही गोखले ये भी मानते थे कि स्वदेशी को व्यवहार में तभी लाया जा सकता है जब देश के से पूंजी, उद्यम और दक्षता के क्षेत्र में विद्यमान समस्याओं का निराकरण हो सके और वो संगठित हो सके। गोखले स्वदेशी के रचनात्मक पक्ष के पक्षधर होने के साथ साथ बहिष्कार के बिल्कुल विरोधी थे। वो नहीं चाहते थे कि बहिष्कार जैसी अतिवादी साधनों को अपनाया जाए, क्योंकि इससे उनका अंदेशा ये था कि अगर बहिष्कार की नीति अपनाई जाएगी तो उसकी वजह से भारत और ब्रिटेन के संबंधों पर गलत असर पड़ेगा, प्रतिशोध और घृणा की भावनाओं का जन्म होगा और इस तरह से ब्रिटिश शासन का जो लाभ भारतीयों को प्राप्त हो रहा है वो प्राप्त नहीं होगा। इसके अतिरिक्त गोखले ने ब्रिटिश नौकरशाही की साम्राज्यवादी प्रवृत्ति का भी उन्होंने विरोध किया। वे नौकर साम्राज्य नौकरशाही की साम्राज्यवादी जो नीति थी उसके घोर विरोधी थे। उनकी मान्यता थी कि नौकरशाही की साम्राज्यवादी नीति के कारण ही भारतीय जनता को ब्रिटिश शासन के संपूर्ण लाभ प्राप्त नहीं हुए हैं और ब्रिटिश नौकरशाही की वजह से ही भारत के जो आर्थिक संसाधन हैं उनका बहाव ब्रिटेन की ओर हुआ है। वो भारतीय जनता की पीड़ा एवं न्योचित मांगों के प्रति संवेदनशील भी नहीं थे, क्योंकि जो नौकरशाही थी वो ही भारतीय जनता के प्रति संवेदनहीन थी। तो वो चाहते थे कि ब्रिटिश नौकरशाही के स्थान पर भारतीय नौकरशाही को स्थापित किया जाए और इसके लिए उन्होंने संवैधानिक मार्ग को अपनाया, प्रशासन में सुधार की आवश्यकता पर बल दिया। भारतीय राष्ट्रवाद के समर्थक एवं पोषक गोखले ब्रिटिश राज को व्यवहारिक कारणों से भारत के हित में मानते हुए वे भारतीय राष्ट्रवाद के समर्थक एवं पोषक थे। वे भारत के गोखले के मन में गहरी आस्था थी। वे प्राचीन भारत की सभ्यता, उन्नत विचारों, उत्कृष्ट दर्शन एवं साहित्य पर गर्व करते थे। उनका मानना था कि भारत का स्वर्णिम अतीत ही राष्ट्र के भावी विकास का अकेला आधार नहीं हो सकता है। उनकी मान्यता थी कि भारतीय जनता अपने अतीत से आत्मगौरव और आत्मविश्वास अर्जित करे और आधुनिक उदारवादी मूल्यों को तत्परता से ग्रहण करे। वे ब्रिटिश नौकरशाही की उन प्रवृत्तियों का विरोध किया करते थे जो राष्ट्रीय हितों के विरुद्ध थी। वे ऐसे स्वशासन के समर्थन थे जो भारतीय जनता की जिसमें भागीदारी हो। तो इस तरह से हम देखते हैं कि गोखले के जो राजनीतिक विचार थे, उन राजनीतिक विचारों में यद्यपि उदारवादी जो मूल्य थे, उदारवादी जो भावना थी, उदारवादी जो विचार थे, उनके अनुरूप उन्होंने विचार व्यक्त किए हैं, लेकिन तत्कालीन परिस्थितियों की व्यवहारिकता को देखते हुए उनके विचार उस समय उचित एवं प्रासंगिक थे।